नमस्कार मित्रों, स्वागत है SiddhTotke चैनल पर आप सबका एक बार फिर से। आज के वीडियो में हम आपसे बात करेंगे उन लड़कियों के बारे में जिनका नाम एस लेटर से स्टार्ट होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्यूरियासिटी है लोगों की ये जानने की कि एस लेटर में आखिर इतना खास क्या है कि इसकी जो इस नाम वाली लड़कियां होती है वो कुछ खास तरह की क्यों होती है। तो आज के वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे। अगर आप भी किसी से प्यार करते हैं या आपके घर में कोई ऐसा व्यक्ति है, यानी कि ऐसी कोई लड़की है जिसका नाम एस से स्टार्ट होता है, तो आपको उसके बारे में काफ़ी कुछ जानने सीखने को मिलेगा। आइए बात करते हैं इसके बारे में। इससे पहले जो लोग नए हैं तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लें, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें तो आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। और इस वीडियो को शेयर करें उन लोगों के साथ जिनका नाम एस से स्टार्ट होता है, ताकि उनको भी अपने बारे में काफ़ी कुछ जानने का मौका मिले और वो अपनी ज़िंदगी को कैसे और बेहतर कर सकते हैं इस बारे में भी वो समझ पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली जो बात है यहाँ पर कि जिनका नाम एस से स्टार्ट होता है, तो लड़कों के बारे में मैंने बताया था एस से स्टार्ट हो रहा है तो क्या-क्या बातें होती हैं, वो वीडियो भी है और खूब देखा भी जा रहा है, आप भी उसको देख सकते हैं। आपको वो मिल जाएगा कार्ड में, आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं अगर आप लड़के हैं। और अगर आप लड़की हैं और आप चाहते हैं कि आपके बारे में आप जानें तो फिर मैं ये वाला वीडियो है ही है। लेकिन अगर आप लड़की और एस नाम के लड़कों के बारे में जानना चाहते हैं तब भी आप आई बटन को क्लिक करके देख सकते हैं। खैर, अभी हमें बात करनी है s nam wali ladkiyan प्यार में कैसी होती हैं, ये अपने व्यवहार में कैसी होती हैं, इनका करियर क्या रहता है, इनके दोस्तों के साथ इनका क्या रिश्ता बनता है, किस तरह से रहते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे इनके सपनों के बारे में। एस लेटर से जिनका भी नाम स्टार्ट होता है, वो चाहे लड़की हो या लड़के हो, इनके सपने बहुत ऊंचे और बहुत ही अलग तरह के होते हैं। ठीक है, एकदम अलग तरह की सोच होती है इनकी। अगर इनको अच्छा माहौल मिल जाए, अगर इनको ऐसी सहूलियतें मिल जाएं जैसे कि आगे बढ़ सकते हैं, तो फिर ये बहुत कुछ करके दे सकते हैं इस दुनिया को। लेकिन ऐसा सबके साथ नहीं होता और इसी वजह से आप देखेंगे कि एस नाम वाले आगे जा कर के या तो बिल्कुल ही फेल मिलते हैं, बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड मिलते हैं, बहुत ही गुस्से वाले मिलते हैं। आप देखेंगे सब सारी बातें। ये तो दोनों पे लागू होता है, लड़का हो या लड़की हो, और काफ़ी हद तक आप कह सकते हैं कि ये तो सभी तरह के लोगों पे लागू होता है। लेकिन एस नाम वाले जो हैं इन पर ये बात कम्प्लीटली लागू होती है। आप नीचे कमेंट करके बताएंगे कि आपके सपने ऊंचे थे लेकिन आपको फेलियर मिला है, आपके घर वाले आपका साथ नहीं दे पाए, आपके दोस्तों ने आपका साथ नहीं दिया, आपकी सोच बिल्कुल अलग अलग थी, आप जो करना चाहते थे वो आपको करने नहीं दिया गया। ऐसी बहुत सारी बातें हैं जो आप मुझे नीचे कमेंट में बताएंगे, तो आप बताइएगा, हम भी इसको पढ़ना चाहेंगे।
और ऐसी लड़कियाँ जिनका नाम एस से स्टार्ट होता है, वो प्यार बहुत करती हैं, जिसको करती है डिस्परेट होती है प्यार में, वो जिसको प्यार करती है हद से ज़्यादा करती हैं। उनको ये भी मायने नहीं रखता कि वो किसे प्यार कर रही हैं। अगर एक बार प्यार हो गया तो फिर वो उसे प्यार ही प्यार करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर इनका ईगो हर्ट हुआ, कहीं पर भी इनको ज़रा सा भी ये फील हुआ कि इनकी इज्जत नहीं की जा रही है, तो ये इनको बहुत ज़्यादा हर्ट होता है और इसकी वजह से, क्योंकि हर्ट हुआ है तो इसकी वजह से ये बहुत ही ज़्यादा गुस्से में आ जाती हैं। एस नाम जिनका भी एस से स्टार्ट होता है, ये सब के सब ऐसे होते हैं जिनको गुस्सा बहुत आता है, जिनको गुस्सा खूब आता है, बहुत ही ज़्यादा आता है। इनके अपना गुस्से पे कंट्रोल नहीं रहता है अगर बार बार गुस्सा आने लग गया हो तो। अदरवाइज़ ये अपने गुस्से को कंट्रोल करना जानते हैं। ये पल में ही गुस्सा होता है, पल में ही ठंडे पड़ जाते हैं। इनको ज़्यादा गुस्से से देर तक मतलब नहीं होता, लेकिन इनको गुस्सा आता खूब है। तो अगर आप ऐसे हैं तो आप समझ गए होंगे कि आपको गुस्सा आएगा। इनके मन की जो स्थिति होती है वो कल्पना में खूब रहती है। ऐसे लोग काम करते हैं तो खूब करते हैं, नहीं करते हैं तो बहुत ही ज़्यादा आराम तलबी वाला इनका माहौल हो जाता है। लड़कियां भी ऐसी होती है जो बहुत ज़्यादा आलसी भी हो जाती है, और ऐसी लड़कियां भी होती हैं जो बहुत काम करती हैं। तो दोनों तरह की हैं, ठीक है, काम भी खूब करने वाली हैं और नहीं भी करने वाली। अगर आप में ऐसी कोई बात है तो आप तुरंत इसको पकड़ जाएंगे कि आप लड़कों से दूर रहना पसंद करती हैं, लेकिन आपको सेक्स बहुत पसंद है। आप किसी को प्यार करते हैं तो बहुत ही ज़्यादा प्यार करते हैं, लेकिन आपकी अपनी कंडीशंस होती हैं। अगर आपकी अपनी कंडीशंस पर सारी चीज़ें सही चल रही हैं तो फिर आप हर चीज़ कर जाओगे, जो भी आप चाहते हो वो आप करोगे, जो आपके साथ है उसको आप प्रसन्न रखोगे। लेकिन अगर आपकी शर्तें नहीं मानी जा रही, किसी भी तरीके से आपको ज़रा सा भी सेंस हुआ कि धोखा हो रहा है, और हाँ, ऐसे लोगों को सेंस बहुत तेज़ होता है, एस नाम वाली लड़कियों को सेंस बहुत तेज़ होता है, ये बहुत ही जल्दी जान जाती है कि क्या होने जा रहा है, और इसलिए ऐसे लोगों से बच करके रहना भी ज़रूरी होता है। अगर आप किसी तरह के गलत मानसिकता वाले व्यक्ति या गलत काम कर रहे हैं तो आपको ऐसे लोगों से दूरी बना के चलना पड़ेगा। और ज़्यादा अच्छा है कि आप ऐसे कामों से दूरी बना करके चलें, क्योंकि आप एक अच्छे इंसान बनना चाहते हैं। तो आप ऐसे लोगों के साथ रहें ताकि आप की जो गलती वो इनकी पकड़ में आती रही, आपको टोकते रहें और आप सुधरते रहें। अगर आप एस नाम वाले नहीं हैं, एस नाम वाले सेंस अच्छा करते हैं, एस नाम वालों को सेक्स बहुत पसंद होता है, इनकी ड्राइंग, इनकी सिंगिंग, इनकी आर्ट्स अच्छी होती है। आर्ट्स में बहुत आ, कुछ कर सकते हैं और बहुत कुछ करना चाहते भी हैं।
आपको ऐसे भी लोग मिलेंगे जिनका साइंस के प्रति रुझान है और ये बहुत ही ज़्यादा इनोवेटिव होते हैं, बहुत ही अलग तरह की चीज़ें सोचते हैं। बात अलग है कि उसको उतार पाएँ कागज़ पे, उतार पाएँ जीवन में, ला सके दुनिया में या नहीं ला सके, क्योंकि मैंने शुरू में ही कहा कि इनको एक सहारे की ज़रूरत होती है, बिना सहारे के नहीं कर पाते हैं। बहुत लोग ऐसे आपने देखा है ना जिनको कुछ कोई सहारा नहीं था, कोई सहयोग नहीं था, फिर भी उन्होंने कर दिखाया। लेकिन एस नाम वाले लड़के या लड़कियाँ जब आपको मिलेंगे तो उसमें मोस्टली ऐसे ही लोग होंगे जिनको बिना सहारे कुछ उनसे होगा नहीं है। सहारा मिला तो वो कुछ कर गए, जब तक वो अकेले लड़ रहे थे नहीं हो पाया, किसी ने थोड़ा सा उनको अपनी ओर से सहयोग दिया तो वो आगे बढ़ गए, है ना, ऐसा होता है। एस नाम वाली लड़कियाँ अपने पति के प्रति बहुत जिम्मेदार होती हैं, गुस्सा आने पर पूरी तरह से उन्हें छोड़ देती हैं, लेकिन अगर वो खुश हैं तो अपने पति को जितना प्यार वो करती हैं उतना कोई भी नहीं कर सकता। आई कैन राइट इट, कोई भी नहीं कर सकता। अपने प्रेमी के प्रति जितनी ज़्यादा समर्पित ये होती हैं उतनी किसी दूसरी राशि वाली लड़की समर्पित नहीं हो सकती है। इसलिए ध्यान में रखें कि आप अगर इनके साथ हैं तो इनको धोखा नहीं देना है, आप इनको खुश रखें। अगर इस नाम वाली लड़की आपके साथ है और आप इन्हें खुश रखते हैं तो आपके जीवन में तरक्की बहुत होगी। तरक्की कैसी होगी? मल्टीपल टाइम में होगी, ठीक है। आप आज एक चीज़ पाए हैं, कल आप दूसरी चीज़ पा जाएंगे, परसों तीसरी चीज़ पा जाएंगे। इस तरह से तेज़ी से आपकी ग्रोथ होती है अगर आप इन्हें खुश रखते हैं। अगर आप इनके साथ ठगी कर रहे हैं, धोखा कर रहे हैं, बेईमानी कर रहे हैं, इन्हें बहका रहे हैं, फुसला रहे हैं, तो फिर गिरावट देखने को मिलेगी। जहाँ तक बात है कि शनि शनि इनके साथ में क्या करता है, तो आपको मैं बता दूं कि ज़्यादा प्रभाव शनि का इन पर नहीं होता, लेकिन अगर इन्होंने कोई गलती करी है तो उसकी सज़ा ज़रूर मिल जाती है। ख़ास तौर से ये लड़कों के साथ होता है। अगर इस नाम के लड़के हैं और उन्होंने कोई गलती की तो इसकी सज़ा उन्हें तुरंत मिलती है, परमात्मा दंड दे देता है। ये बात अलग है वो इसे समझ पाए ना समझ पाए। आप पढ़ाई में बहुत अच्छे हैं, लेकिन आपने कोई गलती की तो पढ़ाई में रिजल्ट तुरंत ही ख़राब हो जाएगा। आपने किसी के प्रति मन में गलत विचार लगाया, आपके पैर में तुरंत ठोकर लग जाती है। ऐसा आपके साथ होगा, ठीक है। तो गलत कामों से बचना है लड़कों को भी और लड़कियों को भी। अब जिन लोगों ने ये सुन रखा है कि लड़कियों को जो एस नाम वाली हैं ये इनको सेक्स बहुत पसंद होता है तो इनसे इस तरह की बातें करें, तो मैं आपको रिमाइंड करूंगा, साथ में वार्न करना चाहता हूं कि ऐसा नहीं है। अगर आप इनके पीछे पड़ेंगे इस काम से तो दिक्कत हो जाएगी आपको ही, क्योंकि इनकी अपनी शर्तें हैं और ये अपनी शर्तों पर ही चलती हैं। अगर आप इनके साथ गलत तरह के व्यवहार में उतरते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा भयानक परिणाम आप देख सकते हैं। बेवकूफ़ बना रहे हैं, बेवकूफ़ बना के किसी लड़की को आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो बहुत ही गलत मनोदशा है आपकी।
क्योंकि इस्तेमाल करने का मतलब ही है कि आप उसको सामान मान के चल रहे हैं, उसको आप इंसान नहीं मान रहे। तो जो लोग किसी भी इंसान को सामान मान के प्रयोग में लाएँ, वो लोग वैसे ही अच्छे इंसान नहीं हैं और उनके साथ में बुरा होना ही है, होता भी है और होना चाहिए भी। लेकिन परमात्मा को थोड़ा सा इसमें हिंट देना चाहिए कि ये जो तू कर रहा है ना, इसकी वजह से तुझे ये सज़ा मिल रही है, ये काम छोड़ दे, सज़ा ख़त्म, तू आराम कर, ऐश कर, मज़े कर, ग्रोथ मिलेगी, परिणाम अच्छे आएंगे। भगवान ये बताते नहीं, भगवान सोचते ठोकर लगेगी तो सीखेगा, लेकिन सबक जो होते हैं ना वो समय बहुत लेते हैं। इसीलिए ज्ञानियों के पास में उठना बैठना चाहिए, कम समय में ज़्यादा सीख जाओगे, क्योंकि उनके अपने खुद के सबक होते हैं। तो लड़कियां भी लड़के भी, अगर आप गलत काम में बढ़ रहे हैं तो प्लीज़ रुक जाइए, मत जाइए उधर, वो ना आपके लिए सही है ना आपके परिवार के लिए सही है। और हाँ, s नाम वाली लड़कियां, इनके अंदर गिल्ट फीलिंग बहुत ज़्यादा आती है अगर इन्होंने थोड़ी सी भी गलती किसी के लिए कर दी है, और नहीं तो फिर ये इतनी ज़्यादा जो है गलतियां करती है, जानबूझकर परेशान करने लगती है, उस पर इनको खुशी भी होने लगती है। इनको ज़रा सा भी अपने ऊपर आ, क्या बोले उसको, लज्जा नहीं आती इस बात की कि इन्होंने किसी से कुछ गलत कर दिया, किसी के साथ करती है तो डंके की चोट पर। और अगर इनसे गलती हुई है और किसी के प्रति इनका सम्मान है तो उस, उस सम्मान के बदले में ये कोई गलती नहीं करना चाहेंगे और उस व्यक्ति को हमेशा प्रसन्न रखना चाहेंगे, उसको हमेशा इज्जत देना चाहती हैं। तो कुछ ऐसी बातें हैं जो कमाल की हैं, जो आपको जानना चाहिए। अगर आपके परिवार में ऐसे लोग हैं जो जिनका नाम एस से स्टार्ट होता है और उनके सपने आप सुन रहे हैं कि क्या है, तो प्लीज़ आप उन्हें सपोर्ट कीजिए और देखिए कि आपके परिवार की किस्मत को वो बदलने में कितने सहायक हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही। मैं उम्मीद करूंगा सभी लड़कियों ने इस बात को सुना होगा और वो खुश भी होंगी अपने बारे में इतना सब कुछ जानकर। और भी ज़्यादा जानकारी अगर आप चाहते हैं तो मुझे कमेंट करें, मैं और भी डिटेल में इसके बारे में बात कर सकता हूँ। ग्रहों, मनोदशाओं, दशाओं और बहुत सारी ऐसी बातें जिनको जोड़ करके हम आपको और भी ज़्यादा डिटेल दे सकते हैं। s नाम वाली हैं तो फिर आपको अपने लिए अच्छे लोगों की तलाश हमेशा रहती है और आप अपने प्यार में बार बार धोखा खा सकते हैं, आपका प्यार अधूरा रह सकता है, आप जिन्हें चाहते हैं वो आपसे दूर हो सकते हैं, कंप्रोमाइज़ आपको करना आता नहीं है, इसलिए आप चीज़ों को खो देते हैं। तो अगर आप थोड़ा सा दुनियादारी भी सीख लें, थोड़ा सा आप नाजुक, थोड़ी दुनियादारी सीख लें, थोड़ा सा नाजुक बन के ना रहें, थोड़ा सा प्रैक्टिकल हो जाएं ज़्यादा, तो फिर आप पाएंगे कि आपकी ज़िंदगी बहुत ही आसान हो जाएगी, आप ज़्यादा खुश रह पाएंगे, ज़्यादा चीज़ों को पा सकेंगे और तरक्की आपके लिए एक सरल सा रास्ता जैसा बन के रह जाएगी। तो बस आप अपने जीवन में चलते रहें, तरक्की पाते रहें, और हमारे वीडियो को ऐसे देखते रहें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करते रहें। आपको वीडियो कैसा लगता है आप मुझे कमेंट में बताइए। कोई भी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो call me four app download कीजिए, मेरी आईडी सर्च करिए SiddhTotke at the rate C M four, मुझसे कॉल करके बात कर सकते हैं। कुंडली वगैरह पे कोई बात करनी है तब भी आप मुझे कॉल कर सकते हैं और हम आपको बताएंगे कि क्या कैसे करना है जो आपके जीवन में आपके लिए बेहतर रहेगा। कुंडली दिखाने की फ़ीस ग्यारह सौ रुपये है और अगर दो लोगों की कुंडली मैच करनी है तो मैच करने के लिए इक्कीस सौ रुपये है। बहुत ही सिंपल सी फ़ीस है, ये बाद में बदल भी सकती है, घट भी सकती है, बढ़ भी सकती है, आगे परमात्मा जाने। बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए।